नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish and Vastu में। कैसे हैं आप सभी? 2023 की शुरुआत होने वाली है और 1 जनवरी 2023 को एक बहुत ही ज्यादा शुभ दिन यहां पर माना जा रहा है। ग्रहों और नक्षत्रों की चाल बहुत ही ज्यादा बैलेंस्ड है और 2023 की शुरुआत में ही दो बड़े योग यहां पर बन रहे हैं, जिसकी वजह से 2023 के साल की शुरुआत बहुत ही ज्यादा अद्भुत यहां पर दिखाई देती है। 2023 के साल में कौन से हैं वो शुभ योग, ये मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ कौन सा है एक अचूक उपाय जिसको करने से आप इस 2023 के साल को और भी ज्यादा बेहतरीन यहां पर बना सकते हैं, तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको मिलेगी। इस वीडियो को अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले तो यहां पर बात कर लेते हैं कि 2023 के इस पहले दिन में क्या चीज विशेष है, क्या खास है यहां पर। देखिए, रविवार का दिन यहां पर है और रविवार से 2023 के साल की शुरुआत हो रही है। नंबर एक सूर्य का नंबर है, रविवार का दिन भगवान सूर्य का दिन है और इस वजह से इस दिन की पॉजिटिविटी अपने आप में यहां पर बढ़ जाती है। इसके बाद यहां पर देखा जाए तो इस दिन में दो बड़े और शुभ योग यहां पर बन रहे हैं। पहला यहां पर बन रहा है शिव योग और दूसरा यहां पर बन रहा है सिद्ध योग। शिव योग बहुत बड़ा योग यहां पर माना जाता है। देखिए 2023, 2023, नंबर 7 केतु का नंबर, अध्यात्म का नंबर, स्पिरिचुअल का नंबर यहां पर दिखाई जाता है। और पहला दिन सूर्य का दिन, भगवान सूर्य की आराधना का दिन, सुख और शांति का दिन और मनन और चिंतन का दिन कहा जाता है। कहते हैं कि रविवार के दिन अगर आपने अपनी सोल को, अपनी आत्मा को नहीं पहचाना तो यहां पर फिर आने वाला हफ्ता कठिन हो जाता है। इसीलिए रविवार को मैं हमेशा मेडिटेशन बताता हूं और हमेशा आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि रविवार के दिन थोड़ा सा समय निकाल के जो बताया गया मेडिटेशन है वो आप जरूर करिए। और उसी में जब शिव योग यहां पर बन जाता है तो ये शिव योग और भी ज्यादा खास हो जाता है, क्योंकि देखिए शिव योग भी क्या है, एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल योग है, खासकर आत्मा के चिंतन के लिए, मनन के लिए, सुख और शांति के लिए और स्पिरिचुअलिज्म के लिए शिव योग का बनना अपने आप में काफी ज्यादा प्रभावी माना जाता है। कहते हैं कि शिव योग को वाम योग भी कहते हैं। और शिव योग में अगर किसी व्यक्ति ने पूजा पाठ कर ली, अगर किसी व्यक्ति ने भगवान का नाम जप लिया, तो वहां पर उस पर्सन की लाइफ में काफी सारी चीजें ऑटोमेटिकली बनना शुरू हो जाती है, रुके हुए काम पूरे होना शुरू हो जाते हैं, परिवार में सुख शांति यहां पर दिखने लग जाती है। इस वजह से ये शिव योग और भी ज्यादा खास होता हुआ दिखाई देता है।
तो यहां पर अब हम बात कर लेते हैं कि शिव योग के प्रभाव 2023 के पहले दिन में आप कैसे ले सकते हैं। देखिए, शिव योग में आपको दो चीजें जरूर करनी है। पहली, भगवान शिव जी की आराधना आप जरूर करें, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाएंगे। घर के आसपास अगर कोई शिव मंदिर है तो वहां पर जरूर जाएं और ओम नमः शिवाय का जाप करें और एक जल का लोटा भगवान शिवलिंग पर जरूर अर्पित करें, इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिलेंगे। दूसरा महत्वपूर्ण योग जो यहां पर बन रहा है ये है आपका सिद्ध योग। सिद्ध योग भी बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव और पावरफुल योग है। सिद्ध योग में कोई भी काम हमेशा करना सिद्ध माना जाता है, इसी वजह से सिद्ध योग का प्रभाव भी काफी ज्यादा योग अच्छा है। सिद्ध योग आप देखिए नाम से ही आ, कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि इसका मीनिंग निकल के आ जाता है। ऐसा कोई भी कार्य जिसे करने में असंभवता महसूस हो, जिसे करने में कठिनाइयां महसूस हो, उसे आप सिद्ध योग में करें तो आपके उस काम की सिद्धि कहीं ना कहीं देखने को मिलती है, मतलब कि वो काम पूरा होता हुआ कहीं ना कहीं देखने को मिल जाता है। इसी वजह से सिद्ध योग यहां पर बहुत ही ज्यादा शुभ योग माना गया है। 2023 के पहले दिन में आप जो काम करना चाहते हैं उस काम को करने की शुरुआत जरूर करिएगा। किसी तरह से उस काम के बारे में सोचने की कोशिश जरूर करिएगा। सिद्ध योग में अगर हमने इस योग का फायदा नहीं उठाया तो फिर ये 2023 का पहला दिन जो कि बहुत ज्यादा शुभ है वो हमारे लिए किसी तरह का काम का नहीं रहेगा। देखिए, हर दिन की अपनी एक महत्वता होती है, हर साल की अपनी एक महत्वता होती है और एक पूरा एरा जो चलता है उसकी अपनी एक महत्वता होती है। हम 2022 से 2023 में प्रवेश कर रहे हैं। काफी लोगों को ये मानना रहेगा कि ये हमारा नया साल नहीं है, ये किसी और का नया साल है। मेरा एक सजेशन आप सभी को रहेगा कि हमारा और तुम्हारा इस भेदभाव में मत रहिए। कुल मिला के चाहे आपका ये नया साल ना भी हो, फिर भी कैलेंडर की तारीख में आप भी 2023 ही लिखेंगे। आप भी आज के दिन में अगर कहीं डेट लिखेंगे तो 1 जनवरी 2023 का ही पालन करेंगे। तो जब हम एक, एक चेंज कर रहे हैं ईयर को, 2022 से 2023 में प्रवेश कर रहे हैं, चाहे वो आपका नया साल ना भी हो, फिर भी छोटी-छोटी चीजों में खुशियां ढूंढने में क्या हर्ज है, क्या परेशानी है। तो इसी वजह से आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस दिन की महत्वता को समझिए। हम इस दिन को इंग्लिश कैलेंडर के हिसाब से नहीं बट वैदिक कैलेंडर के हिसाब से अच्छा करने की कोशिश जरूर कर सकते हैं। तो अगर आप वैदिक कैलेंडर को मानते हैं तो फिर चाहे क्यों ना डेट चेंज हो जाए, बट ये दिन बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी वजह से इस दिन की महत्वता को समझिए, इस दिन की इंपॉर्टेंस को समझ करके उसे पूरा करने की कोशिश जरूर करिए और शिव योग और सिद्ध योग की पालना करते हुए अपने दिन को अच्छा बनाने का प्रयास जरूर करें। इससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट यहां पर देखने को मिल जाएंगे।
सिद्ध योग में और अच्छी चीजें करने के लिए आपको दो चीजें करनी होती है। भगवान सूर्य का मंत्र ओम सूर्याय नमः, इस मंत्र का जाप करें और साथ ही साथ भगवान विष्णु की आराधना करना बहुत ज्यादा अच्छा माना जाता है, बहुत ज्यादा प्रभावी माना जाता है। कहते हैं कि किसी भी काम की सिद्धि के लिए भगवान विष्णु को याद कर लीजिए, बहुत अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं और काम की परेशानियां खत्म हो जाती हैं। इसीलिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप आप कर लें तो इससे आपके घर में सुख और शांति का वास होगा और प्रसिद्धि मिलते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग यहां पर आपके जरूर बनेंगे। आज के दिन में एक ऐसा विशेष उपाय आपको क्या करना है जिससे कि आप सभी का ये दिन अच्छा जाए, ये पूरा साल अच्छा जाए और आप सभी के जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानियां यहां पर आते हुए ना दिखाई दे। इसके लिए आपको कौन सा एक विशेष और दिव्य उपाय करना है वो मैं आपको यहां पर बता रहा हूं, प्लीज नोट कर लीजिएगा। सबसे पहली चीज, इस उपाय को करने से पहले स्नान जरूर कर लीजिएगा और अपने आप को शुद्ध जरूर कर लीजिएगा। इस उपाय को करते समय शुद्ध और साफ कपड़े पहन के रखें, इस बात का ध्यान रखें। व्हाइट या येलो कलर, किसी भी कलर का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और आप सभी को क्या करना है, सुबह जिस पानी से आप स्नान करते हैं उस पानी में हल्की सी हल्दी, हल्का सा गंगा जल और हल्का सा आप अगर कच्चा दूध हो तो मिला लीजिएगा और स्नान कर लीजिएगा। उसके बाद सुबह, दिन में, शाम को, रात को जब भी मौका मिल जाए अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया जरूर प्रज्वलित करिएगा। एक व्हाइट कपड़ा लीजिएगा, उसके ऊपर कुछ चावल के दाने जरूर रखिएगा और हल्की सी हल्दी वहां पर रख दीजिएगा और एक इलायची जरूर रख दीजिएगा। और आप सभी क्या करेंगे, वो जो घी का दिया आपने लगाया हुआ है भगवान के मंदिर में, उसके ऊपर से इस चावल की जो पोटली आपने बनाई है उसको सात बार क्लॉकवाइज घुमाना है। सेवन टाइम आपको क्या करना है, क्लॉकवाइज घुमाना है और मां लक्ष्मी की आराधना करनी है, मां लक्ष्मी को याद करना है। ओम महालक्ष्मी नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप आपको करना है। और तीन बार, सात बार आपको क्या करना है, मां लक्ष्मी की आराधना करनी है, मां लक्ष्मी की उपासना करनी है, मां लक्ष्मी के मंत्र का जाप करना है और तीन बार भगवान विष्णु के मंत्र का जाप करना है। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जाप करिएगा और अपने इष्ट देव को याद करिएगा। और उसके बाद मां लक्ष्मी, भगवान विष्णु और इष्ट देव को याद करते हुए इस पोटली को अपनी घर की तिजोरी, जो आपके घर की अलमारी होगी उसमें जो तिजोरी होगी उसमें रख दीजिएगा और पूरे साल इसे वहीं रखे रहने दीजिएगा। बिल्कुल निश्चिंत होकर के आप अपने काम में लग जाइएगा। आप देखिएगा कि किस तरह से बरकत आती है, आर्थिक व्यवस्था आपकी और ज़्यादा अच्छी होती है और किस तरह से आप सभी को पॉजिटिव रिजल्ट्स यहाँ पर देखने को मिलते हैं। उम्मीद करूंगा कि ये छोटा सा दिव्य प्रयोग, ये छोटा सा उपाय आपके जीवन में ढेर सारी खुशियां लेकर के आएगा। 2023 का साल आपके लिए अच्छा बनाएगा और आप सभी को हर तरह की परेशानी से दूर रखेगा। एक बार फिर से आप सभी को भी नए वर्ष की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आप सभी के जीवन में 2023 का साल ढेर सारी खुशियां लेकर के आए और आप सभी को हर तरह से पॉजिटिव रखने में मदद करे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। इसके अलावा कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।